हेलो स्टूडेंट, मैं शंकर कुमार, स्वागत है आप सभी का जादूगर math में। ये science second sitting का जो है ग्रुप डी का क्वेश्चन है मेरे डियर साथियों, जिसका जिसका भी जो है ग्रुप डी का क्वेश्चन है जल्दी से आप लोग जो है मिला लीजिए। यहाँ पे 80 में 80 जो है आपको 100% सही उत्तर जो है यहाँ पे मिलेगा। तो जल्दी से ग्रुप डी वाले सब जो है मिला लीजिए कितना आप लोग सही बना करके आए हैं, और ये भी पता लगेगा कि कितना नंबर आने वाला है हमको। और यहाँ पे टोटल टोटल सेट जो है आपको जितना भी सेट है सब सेट का जो यहाँ पे मिलेगा, कौन सा सेट का चाहिए हमें कमेंट सिर्फ कर दीजिएगा। तो यहाँ पे पहला है सेल का विद्युत वाहक बल है, तो ये आंसर होगा एक का ए हो जाएगा। चलिए ये जो है गलत है। चलिए इसके बाद यहाँ पे यहाँ पे अस्सी में अस्सी जो है सब का जो है सही आंसर मिलेगा आपको। बहुत हुआ क्या कि कहीं कहीं क्या किया कि गलत आंसर बता दिया है। यहाँ पे आपको जो टोटल अस्सी में अस्सी जो है मेरे डियर साथियों टोटल का जो है अस्सी बटा अस्सी आपको सही उत्तर मिलेगा। आप मिला लीजिए कितना सही बनाए हैं। पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह होता है एक दिशीय, ऑप्शन इसका ए आंसर हो जाएगा। फटाफट मिलाते जाइए कितना सही बनाए। आवेश का एसआई मात्रक जो है कूलम हो जाएगा, ऑप्शन इसका बी आंसर हो जाएगा। मिला लीजिए कितना सही बना करके आए मेरे डियर साथियों ये सेकंड सिटिंग वाले सब। दूर दृष्टि दोष वाला नेत्र साफ साफ देख सकता है दूर की वस्तुओं को, ऑप्शन जो इसका बी राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे है निम्न में से कौन सा ऊर्जा स्रोत और सौर ऊर्जा का उत्पन्न नहीं है, उत्पन्न नहीं है, तो पवन ऊर्जा, ऑप्शन इसका पाँच का ए राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद है विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव की खोज किसने किया था, ऑस्टेड, ऑप्शन इसका डी आंसर हो जाएगा छः का। इसके बाद आपके स्क्रीन पे मेरे डियर साथी यहाँ पे चिन्हों की निर्देशांक परिपाटी में धनात्मक फोकस दूरी होती है, तो ये होता है ए और बी दोनों, ऑप्शन जो है सात का डी आंसर हो जाएगा। फटाफट जो है आप जो है टिक कर लीजिए कितना सही बनाए हैं। निम्नलिखित में से किस कारण सामान्य नमक का जलीय घोल विद्युत का सुचालक होता है, तो ये हो जाएगा धनावेश एवं ऋणावेश दोनों के विपरीत दिशा में गतियों के कारण, ऑप्शन जो इसका आठ का बी हो जाएगा। चलिए इसके बाद यहाँ पे मेरे डियर साथियों जैव आवर्धन प्रदर्शित करने वाला रसायन है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए टी पी, ऑप्शन इसका डी आंसर हो जाएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे टोटल का टोटल जो है ऑब्जेक्टिव का सही उत्तर आप मिला सकते हैं। रंध्र का मुख्य कार्य जो है गैसों का विनिमय एवं वाष्पोत्सर्जन हो जाएगा, ऑप्शन जो है दस का बी आंसर हो जाएगा। आप लोग क्या दिए थे कमेंट कीजिए। इसके बाद यहाँ पे है वायुमंडल में सी ओ टू का प्रतिशत क्या है, वायुमंडल में सी ओ टू का प्रतिशत जो है जीरो दशमलव जीरो तीन प्रतिशत, ऑप्शन बी आंसर होगा ग्यारह का। चलिए इसके बाद यहाँ पे पौधे पौधों के उत्सर्जी पदार्थ हैं, पौधों के उत्सर्जी पदार्थ हैं, तो इनमें से सभी हो जाएगा, बारह का डी आंसर होगा। चलिए इसके बाद यहाँ पे मेरे डियर साथियों डायलिसिस मशीन द्वारा रक्त का शुद्धिकरण प्रक्रिया कहलाती है हीमोडायलिसिस, ऑप्शन इसका डी आंसर हो जाएगा तेरह का। चलिए इसके बाद है निम्नलिखित में कौन गुरुत्वाकर्षण का उदाहरण है? जड़ की वृद्धि, ऑप्शन इसका बी आंसर होगा चौदह का। फटाफट मिलाते जाइए, नंबर बाय जो है हम ऑप्शन बता रहे हैं। इसके बाद पूर्ण विकसित अंडाशय कहलाता है फल, ऑप्शन इसका जो है ए आंसर हो जाएगा। आप लोग क्या दिए थे? चलिए लैंगिक जनन संचारित रोग जो है एड्स है, लैंगिक जनन संचारित रोग एड्स। चलिए इसके बाद यहाँ पे दिया है किसी आ, किस पीएच का मान वाला विलयन सबसे अधिक क्षारीय होगा? तो पीएच ग्यारह, ऑप्शन सत्रह का सी आंसर हो जाएगा। फटाफट मिलाते जाइए ग्रुप डी वाले सब, तो जिसका जिसका भी जो सेट है हमें कमेंट कीजिए, सब सेट का डाल देंगे। चूना जल का रासायनिक नाम कली चूना हो जाएगा, क्या हो जाएगा? कली चूना। चूना जल का रासायनिक नाम जो है कली चूना हो जाएगा, अठारह का सी। चलिए इसके बाद यहाँ पे उन्नीस का हो जाएगा, निम्नांकित में सोडा एस का सूत्र कौन है? तो C A C I two, option जो है इसका ए आंसर हो जाएगा। चलिए इसके बाद यहाँ पे दिया गया है निम्नांकित में कौन ग्लोबर लवण का सूत्र है? तो N A two S O four into seven H two, option इसका बी आंसर होगा बीस का। चलिए इसके बाद यहाँ पे निम्नांकित में संश्लेषित सूचक कौन है? तो मेथिल ऑरेंज, ऑप्शन इसका सी आंसर हो जाएगा इक्कीस का। चलिए फटाफट मिला लीजिए कितना सही हुआ आप लोगों का। निम्नांकित में कौन सा पदार्थ बिना ज्वाला के जलता है? तो कोयला, ऑप्शन इसका डी आंसर होगा बाईस का। चलिए इसके बाद यहाँ पे दिया गया है उपचयन में निम्नलिखित में से क्या होता है? तो इसका होता है ऑक्सीजन का उपयोग, ऑक्सीजन का योग। चलिए इसके बाद यहाँ पे है जल के वैद्युत अपघटन में कैथोड पर कौन सी गैस मुक्त होती है? ऑक्सीजन, चौबीस का सी आंसर हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे दिया गया है निम्नलिखित में से कौन पराग पराग कोश में पाया जाता है? तो परागकण, ऑप्शन बी आंसर हो जाएगा पच्चीस का। चलिए इसके बाद है निम्नांकित में से कौन पादप हार्मोन नहीं है? Oxy oxytocin, option B answer पर छब्बीस का हो जाएगा। चलिए इसके बाद मेरे डियर साथियों अलैंगिक जनन की विधि है, तो यह है इनमें से सभी, ऑप्शन सत्ताईस का डी। चलिए इसके बाद है यहाँ पे मेंडल ने मेंडल ने अपने प्रयोग के लिए किस पौधे का चयन किया था? मटर का पौधा, अट्ठाईस का ए आंसर हो जाएगा। चलिए इसके बाद है यहाँ पे देखिए निम्नलिखित में से किनको जीव विज्ञान का पिता कहा जाता है? अरस्तु, ऑप्शन जो है बी आंसर हो जाएगा उनतीस से। चलिए इसके बाद यहाँ पे दिया गया है मानव युग्मक में लिंग गुणसूत्रों की संख्या होती है दो, तीस का बी आंसर हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे प्रकाश संश्लेषण की प्रकाश अभिक्रिया होती है, प्रकाश संश्लेषण की प्रकाश अभिक्रिया होती है क्लोरोप्लास्ट के स्ट्रोमो में, ऑप्शन इसका ए राइट आंसर हो जाएगा इकतीस का। इसके बाद यहाँ पे दिया गया मेरे डियर साथियों गुर्दे में उत्पत्ति उत्पादित, गुर्दे में उत्पादित मूत्र अस्थायी रूप से संग्रहित होता है मूत्राशय में, ऑप्शन जो है बत्तीस का डी हो जाएगा। चलिए कितना आप लोग सही बनाए एक बार हमको भी कमेंट कीजिएगा। सघन माध्यम से विरल माध्यम में गमन करने पर आपतन कोण I not equal to zero, अपवर्तन कोण आर में संबंध होता है, तो कोण आई बराबर आपतन कोण, कोण आर बराबर परावर्तन कोण, तो ऑप्शन इसका बी तैंतीस का होगा। चलिए इसके बाद यहाँ पे है निर्देशांक चिन्ह परिपाटी में सभी दूरियां मापी जाती है ध्रुव से, ऑप्शन जो इसका बी आंसर होगा चौंतीस का। चलिए इसके बाद यहाँ पे निम्नलिखित में से किस धातु से सोलर सेल बना होता है? सिलिकॉन, ऑप्शन बी पैंतीस का। चलिए इसके बाद यहाँ पे दिया गया मेरे डियर साथियों लघुपतन के समय परिपथ का प्रतिरोध, लघुपतन के समय जो प्रतिरोध जो होता है परिपथ का तो वो बहुत कम हो जाती है, ऑप्शन छत्तीस का बी। चलिए इसके बाद यहाँ पे दिया गया है एक सौ वाट दो सौ बीस वोल्ट के एक बल्ब के आरे एक सौ बीस वोल्ट विभवांतर आरोपित करने पर प्रवाहित विद्युत धारा होता है, तो इसका हो जाएगा एक सौ, एक सौ बटे का हो जाएगा यहाँ पे दो सौ बीस, तो हो जाएगा बीस पंचे सौ ग्यारह दूनी बस। चलिए तो ये हो जाएगा पाँच बटे ग्यारह एम्पियर, ऑप्शन इसका सी आंसर सत्ताईस का, सैंतीस का। चलिए इसके बाद यहाँ पे अड़तीस में विद्युत बल्ब के फिलामेंट का द्रव्य होता है टंगस्टन का, अड़तीस का बी। चलिए इसके बाद प्रकाश का न्यूनतम तरंग दैर्घ्य है तीन सौ अस्सी एन एम, ऑप्शन बी उनचालीस का। इसके बाद यहाँ पे विद्युत परिपथ के कारण चालक में उत्पन्न होता है ऊष्मीय प्रभाव, ऑप्शन चालीस का जो है सी ए हो जाएगा। चलिए इसके बाद यहाँ पे है ऑक्सीजन के परिवहन के लिए जिम्मेदार रक्त का घटक, तो आरबीसी ऑप्शन इकतालीस का ए हो जाएगा। चलिए इसके बाद है कृमि रूप, कृमि रूप परिशेषिका किसका हिस्सा है? आहारनाल का, ऑप्शन बयालीस का ए हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे है प्रकाश की ओर प्रवाह, प्रवाह की गति प्रकाश अनुवर्तन हो जाएगा, ऑप्शन डी तैतालीस का। चलिए इसके बाद जो है यहाँ पे किससे बचने के लिए आयोडीन युक्त नमक का प्रयोग सलाह दी जाती है? घेंघा से बचने के लिए, बी चौवालीस का। चलिए इसके बाद है यहाँ पे मनुष्य में कपाल तंत्रिकाओं की संख्या होती है बारह जोड़ी, ऑप्शन इसका पैंतालीस का ए हो जाएगा। चलिए इसके बाद यहाँ पे है मस्तिष्क का कौन सा भाग जो है गंध पहचानने का केंद्र है? पश्चिम मस्तिष्क, ऑप्शन सी छियालीस का। चलिए इसके बाद यहाँ पे है प्रथम मासिक धर्म का प्रकट होना कहलाता है मासिक चक्र, सैंतालीस का सी आंसर हो जाएगा। ये जो है आ, एक बार कमेंट भी कीजिए आप लोग कितना सही किसका बना है। चलिए गुम मत रहिए। निम्नलिखित में से कौन कृत्रिम कायिक प्रवर्धन की एक विधि है? तो इनमें से सभी ऑप्शन इसका अड़तालीस का डी हो जाएगा। चलिए इसके बाद यहाँ पे जो है निम्नांकित में कौन सी और धातु विद्युत का सुचालक है?
ग्रेफाइट, ऑप्शन बी उनचास का। एक बार जो है लाइक कर दीजिए वीडियो को मेरे डियर साथियों। यहाँ पे अस्सी में अस्सी ऑब्जेक्टिव हंड्रेड परसेंट सही करवा रहे हैं आप लोगों को। सक्रियता श्रेणी में निम्नलिखित में कौन सबसे अधिक क्रियाशील धातु है? तो एन ए जो है इसका पचास का। चलिए इसके बाद शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? चौबीस कैरेट, ऑप्शन जो है इक्यावन का सी हो जाएगा। चलिए इसके बाद है निम्नांकित में से किस धातु का केरोसिन में डुबाकर रखते हैं? तो सोडियम, ऑप्शन जो है बावन का ए आंसर हो जाएगा। चलिए इसके बाद यहाँ पे दिया गया अम्ल के जलीय विलयन में निम्नलिखित में से कौन उत्पन्न होता है? एच प्लस I N B हो जाएगा तिरपन का। इसके बाद यहाँ पे निम्नांकित में कौन सबसे सबल अम्ल है? तो एच सी आई चौवन का बी आंसर। इसके बाद यहाँ पे जो है शुद्ध का, शुद्ध जल का पीएच मान होता है सात, कितना होता है? सात, ऑप्शन पचपन का सी। इसके बाद यहाँ पे जो है निम्नलिखित में कौन सा पदार्थ जलीय विलयन नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है? अम्ल, ऑप्शन छप्पन का ए। इसके बाद यहाँ पे मेरे डियर साथियों दिया गया है किसी गोले दर्पण की आ, फोकस दूरी 20 से प्लस बीस सेंटीमीटर, तो यह गोले दर्पण किस प्रकार का है? तो ये जो है उत्तल का, उत्तल दर्पण है। क्या है? उत्तल दर्पण का। चलिए इसके बाद यहाँ पे दिया गया समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब होता है, तो ये काल्पनिक होता, अल्ठन का बी आंसर होगा। चलिए इसके बाद यहाँ पे है निम्नलिखित में से दर्पण सूत्र कौन है? तो दर्पण सूत्र वन बाई एफ बराबर one by U one minus one by जो है one by V minus one by U, तो ऑप्शन इसका जो है उनसठ का ये होगा। चलिए इसके बाद यहाँ पे है किसी समतल दर्पण द्वारा आवर्धन होता है, तो ये होता है प्लस वन ए हो जाएगा इसका आंसर साठ का। चलिए इकसठ का फिर यहाँ पर हो जाएगा, इनमें से सभी ऑप्शन डी इकसठ का हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे दिया गया है आकाश का नीला रंग होना किस परिघटना का परिणाम है? तो ये प्रकीर्णन का परिणाम, ऑप्शन बासठ का सी। चलिए इसके बाद है विलियन विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती हुई किरण मुड़ जाती है, तो ये अभिलंब से दूर हो जाती है। चलिए बी आंसर तिरसठ का। इसके बाद जो है निम्नलिखित में से किस लेंस की फोकस दूरी धनात्मक होती है? तो ये उत्तल लेंस की, ऑप्शन जो इसका ए आंसर हो जाएगा चौंसठ का। इसके बाद है धोबिया सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है? N A two C O three into ten H two, option इसका बी आंसर हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे है निम्न निम्नांकित में से कौन अधातु है? तो ये फास्फोरस बी आंसर होगा छियासठ का। इसके बाद है कैल्शियम की परमाणु संख्या क्या है? बीस हो जाएगा, ऑप्शन सी आंसर होगा सड़सठ का। इसके बाद है मेंडलीफ की आवर्त सारणी में वर्गों की संख्या कितनी है? तो ये जो है ये सब गलत है, आठ हो जाएगा सी आंसर। चलिए इसके बाद यहाँ पे दिया गया है जिप्सम का रासायनिक सूत्र, तो C S O four into one by two H two, option जो है बी आंसर उनहत्तर का। इसके बाद बोरॉन का परमाणु भार क्या है?
बोरॉन का परमाणु भार दस, ऑप्शन सत्तर का ये आंसर हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे है कैलामाइन निम्नांकित में से किस धातु का अयस्क है? तो ये जिंक हो जाएगा, ऑप्शन जो है इसका ए राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद है यहाँ पे अमोनिया के एक अणु में नाइट्रोजन एवं हाइड्रोजन के परमाणु का अनुपात है दो अनुपात एक, ये जो भी गलत है, एक अनुपात तीन हो जाएगा, बी आंसर बहत्तर का। चलिए इसके बाद यहाँ पे दिया गया है पेंटेन जिसका अनुसूत्र सी फाइव एच बारह है, कितने संरचना समावयी संभव है? तो तीन हो जाएगा, ऑप्शन इसका जो है सी तिहत्तर का। चलिए इसके बाद यहाँ पे है कार्बन आवर्त सारणी के किस वर्ग का सदस्य है? तो ये चौदह है, ऑप्शन इसका डी आंसर हो जाएगा। चलिए इसके बाद घेंघा रोग पनपता है तो आयोडीन की कमी से घेंघा रोग पनपता, सी आंसर होगा। इसके बाद यहाँ पे दिया गया है रंध्र मुख्यतः पाए जाते हैं तो पत्तियों में, कहाँ पाई जाती है? पत्तियों में, ऑप्शन बी आंसर होगा। चलिए इसके बाद यहाँ पे सतहत्तर में कह रहा है रक्तचाप मापने के उपकरण को कहते हैं तो एस्फिग्नोमेन एस्फिग्नोमेनोमीटर हो जाएगा, एस्फिग्नोमीटर। चलिए डी आंसर बस सतहत्तर का। इसके बाद है पराग कोश में क्या पाए जाते हैं? तो पराग कोश में परागकण पाए जाते हैं, डी अठहत्तर का हो जाएगा। चलिए इसके बाद यहाँ पे है लसिका का रंग होता है हल्का पीला, डी आंसर उनासी का। इसके बाद यहाँ पे है निम्नांकित में कौन एक जैव अवनीकरणीय पदार्थ है? तो डीडीटी हो जाएगा, ऑप्शन इसका डी आंसर हो जाएगा। अस्सी में अस्सी आपको जो है ऑब्जेक्टिव करवा दिए, अस्सी बटे अस्सी मेरे डियर साथियों, हंड्रेड परसेंट ये ऑब्जेक्टिव जो है राइट है। तो जल्दी से वीडियो को एक बार लाइक करके शेयर कर दीजिए, कौन सा सेट का चाहिए हमें कमेंट कीजिए।